Hello everyone, welcome back to online study zone. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं बिहार 2023 करंट अफेयर्स का सेट नंबर थ्री। उम्मीद है कि इससे पहले कि आपने बाकी के दो सेट को अच्छे तरीके से देख लिया होगा। नहीं देखे तो प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप वहां से जा कर के देख सकते हैं। इस वीडियो में आपको पिछले छः से आठ महीने के करंट अफेयर्स हम कवर करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि आपके आने वाले एग्जाम्स में हेल्पफुल हो सके। ठीक है, तो ज़्यादा समय ना लेते हुए चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, किरण पब्लिकेशन की तरफ से एक बुक आया हुआ है, बीपीएससी टीचर रिक्रूटमेंट एग्ज़ाम्स, यानी कि जो बिहार शिक्षक है उनके लिए। और ये जो बुक है वो स्पेशली नाइन्थ टेंथ के लिए इम्पोर्टेंट रहेगा। अब इसमें है क्या, तो ध्यान रखिएगा, ये जो बुक है वो सामाजिक विज्ञान पर आधारित है और इसमें जो क्वेश्चन दिए गए हैं वो एमसीक्यू फॉर्मेट में आपको देखने को मिलेगा। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं आप, इसमें कवर क्या है तो इतिहास, भूगोल, राजनीतिक शास्त्र और अर्थशास्त्र, यानी इन चारों से रिलेटेड आपको क्वेश्चन एमसीक्यू फॉर्मेट में नाइन टेंथ के बेस पर के क्वेश्चंस बनाए गए हैं एनसीईआरटी और एससीईआरटी पर। ठीक है, प्रैक्टिस वर्क बुक है तो ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा। देखिए इसमें आपको जो प्रैक्टिस सेट बनाए गए किस तरह से बनाए गए। भाग वन में आपको सामाजिक विज्ञान से अस्सी प्रश्न और सामान्य अध्ययन के चालीस प्रश्न, यानी सामान्य अध्ययन में आपको जीके और साथ ही साथ इसमें कुछ मैथ्स वगैरह के क्वेश्चंस भी दिए गए हैं। तो टोटल 120 प्रश्न आपको 120 अंक के देखने को मिलेगा। तो इस प्रैक्टिस बुक को लास्ट टाइम पे ज़रूर सॉल्व करिए ताकि आप अपने स्कोर को देख सकें कितना आप स्कोर कर पा रहे हैं। नाइन्थ टेंथ के जो भी प्रिपरेशन कर रहे हैं नाइन्थ टेंथ के लिए, आप उस आप लोग इस वीडियो मतलब इस बुक को ज़रूर परचेज़ करें। कहीं ना कहीं आपको ये मार्केट में मिल जाएगा और अगर मार्केट में नहीं मिलता है आपके नज़दीकी स्टोर में तो आप online भी ले सकते हैं, अमेज़न फ्लिपकार्ट पे अवेलेबल है, राइट। तो आप ज़रूर एक बार चेक कर लीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बिहार करंट अफेयर्स के साथ साथ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू भी आपको प्रोवाइड कराएंगे, यानी कि जो पीछे मैंने क्वेश्चन करा दिया है उसका प्रैक्टिस आप यहाँ पे कर सकेंगे, एमसीक्यू लगाइएगा। ठीक है, तो वीडियो के साथ एंड तक बने रहिए। अब आपका यहाँ पे रिवीजन्स भी स्टार्ट हो चुका है, तो नए क्वेश्चन के साथ रिवीजन्स भी देखना मतलब ज़रूरी है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है कि नमामि गंगे योजना के तहत राज्य के कितने शहरों के भूगर्भ जल को स्वच्छ करेगा? जो नमामि गंगे योजना है इसके तहत राज्य के कितने शहरों के भूगर्भ जल को स्वच्छ करेगा? तो अठहत्तर, ठीक है, अठहत्तर शहरों के भूगर्भ जल को स्वच्छ करेगा। अगला प्रश्न है कि किस जिले से डॉक्टर आपके द्वार प्रोजेक्ट की शुरुआत की गई है? डॉक्टर आपके द्वार प्रोजेक्ट की शुरुआत की गई है किस जिले से? तो यहाँ पे भोजपुर ज़िले से। तो आपको पता है कि अब थोड़ा सा अंदर भी हमें जाना जाने की ज़रूरत है, क्योंकि पिछली बार पेपर में आपने देखा था कि क्वेश्चंस एग्जैक्ट ज़िले के अंदर के शहर को भी पूछा जा रहा था। तो हम कोशिश यही करेंगे कि आपको जहाँ तक हम बता सकें कोशिश करेंगे। तो देखिए भोजपुर के आरा से स्टार्ट किया गया था, ये ध्यान रखिएगा, आरा से। अगला प्रश्न ये कि पटना हाईकोर्ट में पुनः अपना सॉलिसिटर जनरल नियुक्त किया, यानी भारत सरकार ने किसे पटना हाईकोर्ट में अपना पुनः सॉलिसिटर जनरल को नियुक्त किया?
तो यहाँ पे हमारा सही आंसर बन जाएगा कृष्ण नंदन सिंह, कृष्ण नंदन सिंह, राइट। अगला प्रश्न कि देश का दूसरा सबसे बड़ा हड्डी से संबंधित समस्याओं के लिए अस्पताल बनाया जा रहा है, यानी देश का दूसरा सबसे बड़ा जो कि हड्डी से संबंधित समस्याओं के निदान के लिए, समस्याओं के लिए अस्पताल बनाया जा रहा है, तो ये पटना बनाया जा रहा है, पटना में। अच्छा, पटना में मैंने आपको बहुत सारी चीज़ें बताया हुआ, जैसे एक स्टार्ट किया गया था डाक विभाग से मिलकर के, भारतीय रेलवे ने डाक विभाग से मिलकर के बिहार में पहली बार किस शहर में door to door parcel product को स्टार्ट किया था, तो ये पटना ही था, ठीक है, पटना ही था, हमने पहले वाली वीडियो में बात किया था। साथ ही साथ मैंने आपको ये बताया था उपेंद्र महारथी जो शिल्प संस्था है वो भी चर्चा में था, पटना का ही है। क्यों? क्योंकि अपने उत्पादों को बेचने के लिए अमेजन के साथ समझौता किया, तो ये भी याद रखेगा। और पटना से रिलेटेड एक प्रश्न यहाँ पे ये है कि नॉर्दर्न वुड एक्सपो का आयोजन भी पटना के गांधी मैदान में किया गया, तो ये याद रखेंगे, ठीक है। चलिए इसके बाद नेक्स्ट है कि बिहार के किस व्यक्ति को इकोनॉमिक टाइम का इंस्पायरिंग पा-, पाल्मोलॉजिस्ट ऑफ इंडिया पुरस्कार से सम्मानित किया गया। किस व्यक्ति को इकोनॉमिक टाइम का इंस्पायरिंग पाल्मोनोलॉजिस्ट ऑफ इंडिया पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो डॉक्टर सुधीर कुमार, डॉक्टर सुधीर कुमार। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे, क्वेश्चंस अच्छे लगे तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके अपने फ्रेंड के साथ, चैनल पे पहली बार है सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिए, ताकि आपको यहाँ पे जो भी वीडियो डाली जाए उसका नोटिफिकेशन तुरंत मिले। अब देखिए स्वच्छता ऐप, तो ये तो 2022 में ही चर्चा में था। तो स्वच्छता ऐप क्यों इंपॉर्टेंट है? तो नाम से लग रहा होगा कि ये स्वच्छता के लिए ही चलाया गया, लेकिन ध्यान रखिएगा कंफ्यूज कर सकता है कि पटना नगर निगम द्वारा निःशुल्क पार्किंग सुविधा उपलब्ध कराने के लिए स्वच्छता ऐप को स्टार्ट किया गया, यानी देखने में कुछ और, काम इसका कुछ और है, तो ये ध्यान रखिएगा पटना निगम निगर, नगर निगम द्वारा निःशुल्क पार्किंग सुविधा उपलब्ध कराने के लिए स्वच्छता ऐप को लॉन्च किया गया। रामायण विश्वविद्यालय जो कि कहाँ बनाने की चर्चा की जा रही है, तो रामायण विश्वविद्यालय वैशाली में, वैशाली में भी कहाँ, तो इस्माइलपुर, ठीक है। इस तरह से आपको याद रखना है। अब सिर्फ जिला नहीं, जिले के जगह में भी कहाँ पर, तो इस्माइलपुर में। अगला प्रश्न कि बिहार ने प्रतिष्ठित राष्ट्रीय एमएसएमई 2022 में राज्य पुरस्कार की श्रेणी में कौन सा पुरस्कार जीता? एमएसएमई 2022 में राज्य पुरस्कार की श्रेणी में बिहार जो है वो दूसरा स्थान इसको प्राप्त हुआ, बिहार के उद्योग विभाग को दूसरा स्थान। प्रथम स्थान उड़ीसा को मिला, तीसरा स्थान एमएसएमई विभाग हरियाणा को मिला। तो ये तीनों याद रखिए, तीनों इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि बिहार यूथ कॉन्क्लेव 2023 का आयोजन कहाँ पर हुआ? बिहार यूथ कॉन्क्लेव 2023 का आयोजन कहाँ पर हुआ? पटना में, पटना में हुआ, ध्यान रखेंगे। अगला है कि स्वच्छता जागरूकता संस्कृति अभियान, स्वच्छता जागरूकता संस्कृति अभियान किस नगर निगम ने स्टार्ट किया?
तो स्वच्छता जागरूकता संस्कृति अभियान को पटना नगर निगम के द्वारा स्टार्ट किया गया, पटना नगर निगम के द्वारा स्टार्ट किया गया। देखिए पार्ट वन और पार्ट टू का जो पीडीएफ है वो मैंने अपने पेड कोर्स में डाल दिया था सिक्सटी नाइन्थ बीपीएससी का। तो जो लोग अभी तक ज्वाइन नहीं किए आप जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाएगा। साथ ही साथ आर्थिक समीक्षा और जो केंद्रीय बजट है उसका वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है, सॉरी यहाँ वीडियो तो अपलोड कर ही दिया है, यूट्यूब पे आपको मिल जाएगा। और इसका पीडीएफ जो है वो नोट्स वाला पीडीएफ हमने पेड कोर्स में ही डाला हुआ है। तो जिनको भी पेड कोर्स ज्वाइन करना है आप अपन हमारे एप्लीकेशन पे जा सकते हैं। कौन सा जिला हाथी पाँव ग्रसित मरीजों के लिए, हाथी पाँव ग्रसित मरीजों के लिए दिव्यांगता प्रमाण पत्र जारी करने वाला पहला जिला बन चुका है? ध्यान रखिएगा, हाथी पाँव से जो ग्रसित लोग होंगे उनको भी दिव्यांगता का प्रमाण पत्र जारी करने वाला पहला जिला बन चुका है पूर्णिया। ठीक है, पूर्णिया। अगला है कि प्रवासी भारतीय पुरस्कार किसको मिला है? प्रवासी भारतीय पुरस्कार मिला है अशोक तिवारी को, अशोक तिवारी, ध्यान रखिएगा अशोक तिवारी। नेक्स्ट प्रश्न है कि रक्सौल से हल्दिया के बीच ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे के निर्माण का डीपीआर तैयार किया गया, इसकी लंबाई कितनी होगी? रक्सौल से हल्दिया के लिए ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे के निर्माण का डीपीआर तैयार किया गया, तो इसका लंबाई कितना किलोमीटर होगा? तो इसका लंबाई का किलोमीटर है छः सौ पंचानवे किलोमीटर, छः सौ पंचानवे किलोमीटर। अब यहाँ पे दो से प्रश्न, तीन प्रश्न हैं जो कि आर्थिक सर्वेक्षण से, तो अभी जस्ट मैं आपको बिहार आर्थिक सर्वेक्षण भी कराने वाला हूँ और उसके बाद हम बिहार बजट को भी देखेंगे। देखिए क्या कह रहा है कि बिहार आर्थिक सर्वेक्षण बाईस तेईस के अनुसार सड़क घनत्व में बिहार का स्थान कितना था? तो सड़क घनत्व में बिहार का जो स्थान है वो तीसरा है। सड़क घनत्व में बिहार का स्थान तीसरा है। पूरे मतलब कि ओवरऑल इंडिया में बात करते हैं तो सड़क घनत्व में बिहार का स्थान तीसरा है। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण बाईस तेईस के अनुसार बिहार में शहरीकरण का दर कितना है? शहरीकरण का दर वर्तमान में है आपका सोलह दशमलव दो प्रतिशत, सोलह दशमलव दो प्रतिशत। प्रति व्यक्ति आय कितनी है? देखिए ये सबसे महत्वपूर्ण रहेगा, प्रति व्यक्ति आय कितना हो गया तो चौवन तीन सौ तिरासी, चौवन तीन सौ तिरासी, ठीक है, चौवन तीन सौ तिरासी। अगला है कि किस जिले में क्यूल महोत्सव मनाया गया? क्यूल महोत्सव मनाया गया किस जिले में? लखीसराय, क्यूल जिले में लखीसराय, सॉरी क्यूल महोत्सव लखीसराय जिले में मनाया गया, ये याद रखना है। गणतंत्र दिवस के अवसर पर किस योजना की शुरुआत की गई है? गणतंत्र दिवस के अवसर पर बिहार में किस योजना की शुरुआत की गई थी? तो यहाँ पे सही हो जाएगा घर घर पार्सल योजना, घर घर पार्सल योजना को स्टार्ट किया गया। ठीक है, तो ये रहा हमारा आज का महत्वपूर्ण बिहार करंट अफेयर्स। अब हम शुरू करेंगे जो कि आपका प्रैक्टिस, जो पीछे आपने क्वेश्चन देखा हुआ है उसका हम लोग यहाँ पे मॉक लगाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
देखिए, सबसे पहला प्रश्न ये कह रहा है कि बिहार में कजरा सोलर पावर प्लांट के निर्माण का कार्य शुरू हुआ है, इस प्लांट से कितने मेगावाट बिजली का उत्पादन किया जाएगा? सबसे पहला प्रश्न ये कि कजरा सोलर पावर प्लांट किस जिले में स्थित है? तो मैंने आपको बताया था कि कजरा जो है इसका संबंध कहाँ से हो जाएगा? कजरा का संबंध लखीसराय से, ठीक है, लखीसराय से। और इसमें कितनी बिजली का उत्पादन की बात की गई है तो 250 मेगावाट। अगर आपने सी को टिक किया तो बिल्कुल सही जवाब है। क्वेश्चन का राइट आंसर आप नीचे कमेंट करते चलिएगा कि फर्स्ट का सी, सेकंड का डी, इस तरह से, राइट। अगला प्रश्न देखिए, नेक्स्ट कह रहा है कि बिहार उद्योग विभाग द्वारा पहली बार जारी औद्योगिक विकास रैंकिंग में प्रथम स्थान पर कौन सा जिला रहा है? बिहार उद्योग विभाग द्वारा पहली बार जारी औद्योगिक विकास रैंकिंग जो है इसमें प्रथम स्थान किस जिले को मिला है? प्रथम स्थान मिला है सिवान को, ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सिवान जिले को। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सोने का हाथ, सोने का हाथ पुस्तक का विमोचन किया। इस पुस्तक के लेखक कौन है? सबसे पहले दिन मैंने आपको बताया था, फर्स्ट अगर आपने वीडियो देखा है उसमें आपको बताया गया था। सोने का हाथ पुस्तक के लेखक हैं, ऑप्शन अगर आपने सी को टिक किया तो बिल्कुल सही जवाब होगा doctor Rajvardhan Azad, doctor Rajvardhan Azad. Question number four देखिए, कह रहा है कि उपेंद्र महारथी शिल्प संस्थान ने अपने उत्पादों को बेचने के लिए अमेजन के साथ समझौता किया। यह संस्था बिहार के किस जिले में है? अभी मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था इस प्रश्न के बारे में, तो राइट आंसर हम आपको बताने वाले तो नहीं हैं, तो आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा कि फोर्थ का राइट आंसर क्या होगा। देखते हैं कितने लोग सही आंसर दे पाते हैं, ठीक है। चलिए इसके बाद हमारा अगला सवाल है कि नीतीश कुमार पर केंद्रित पुस्तक प्रयोगधर्मी विकास शिल्पी नीतीश कुमार। ध्यान दीजिएगा कि नीतीश कुमार पर केंद्रित ये पुस्तक है, प्रयोगधर्मी विकास शिल्पी नीतीश कुमार के लेखक मुख्यमंत्री को यह पुस्तक दी है। इस पुस्तक के लेखक कौन है? इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो सही आंसर क्या बनेगा? अगर आपने ऑप्शन ए को टिक किया है वरुण कुमार, तो बिल्कुल सही जवाब होगा वरुण कुमार, ऑप्शन ए। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, राज्य स्तरीय युवा उत्सव 2022 का आयोजन किस जिले में किया गया? राज्य स्तरीय युवा उत्सव, राज्य स्तरीय युवा उत्सव का आयोजन जो है कहाँ पर किया गया? तो इस प्रश्न का सही आंसर हमारा बनेगा ऑप्शन सी, मुजफ्फरपुर, मुजफ्फरपुर। और तिराहवा जो फिल्मोत्सव है, तिराहवा फिल्मोत्सव वो पटना मनाया गया था, वो याद रखिएगा पटना में। अच्छा, भागलपुर से रिलेटेड मैंने आपको क्वेश्चन एक बताया हुआ था, अगर आपने सेट टू को देखा है तो बताया था कि केंद्रीय सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग मंत्रालय की एक शाखा कार्यालय यहाँ पे खोली जाएगी भागलपुर में, ये मैंने आपको बताया था, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर सेवन है कि बिहार के किस जिले में भारत तिब्बत विचार अध्ययन केंद्र बनाया गया?
भारत तिब्बत विचार अध्ययन केंद्र बनाया जाएगा किस जिले में? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी, गया में, गया में, ठीक है, गया में। अगला प्रश्न, हाल ही में चर्चा में रहा कामेश्वर सिंह संस्कृत विश्वविद्यालय बिहार के किस जिले में स्थित है? कामेश्वर सिंह संस्कृत विश्वविद्यालय। सभी प्रश्न ऑलरेडी पार्ट वन और पार्ट टू में कराए जा चुके हैं। जो लोग देखे हैं उनको इस प्रश्न को करने में कोई दिक्कत नहीं होगा। जो लोग नहीं देखें रेगुलर आप फॉलो करिए, सभी वीडियोस को देखिए। तो कामेश्वर सिंह विश्वविद्यालय की बात हमने दरभंगा में कही थी और राज्य का दूसरा तारामंडल जो है वो आपका दरभंगा में ही बन रहा है। नेक्स्ट प्रश्न है कि बिहार के किस जिले में फसाई की राष्ट्रीय खाद्य प्रयोगशाला का उद्घाटन किया गया? फसाई की राष्ट्रीय खाद्य प्रयोगशाला का उद्घाटन किया गया। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हम किसे टिक करेंगे? पूर्वी चंपारण। ऑप्शन ए हो जाएगा पूर्वी चंपारण, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आज के इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है, हाल ही में चर्चा में रहा स्फीयर फिशिंग। स्फीयर फिशिंग क्या है? मैंने आपको बताया, बताया भी था स्फीयर फिशिंग क्या है। तो स्फीयर फिशिंग हम लोग कहते हैं ईमेल या फिर इलेक्ट्रॉनिक संचार एक प्रकार का स्कैम होता है। तो सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद है फ्रेंड्स कि आप लोगों को आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ ज़्यादातर लाइक करिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए और चैनल पर पहली बार अगर आप आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिए। हम मिलते हैं आपके साथ इसी प्रकार के किसी और वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.